नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में librarian परीक्षाओं में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है, हाल ही में अभी एक librarian का एग्जाम हुआ है, RPSC librarian grade second exam. तो दोस्तों, जो भी हमारे महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर इस एग्जाम में पूछे गए थे, उन प्रश्नों को आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इसमें एक प्रश्न पूछा हुआ है, क्वेश्चन नंबर टेन, कृत्रिम बुद्धि एआई का प्रयोग करने वाले कंप्यूटर किस पीढ़ी से संबंधित है? तो दोस्तों, आपको पता है अभी जो हमारे कंप्यूटर हमने आज तक यूज करे थे वो सभी कंप्यूटर कौन से थे? Data processing computer. आपको पता होना चाहिए आज तक जो हमने कंप्यूटर यूज किए थे वो कौन से कंप्यूटर है? डेटा प्रोसेसिंग कंप्यूटर हैं। और अभी जो हमारी ये पीढ़ी चल रही है और आने वाली जो पीढ़ी है, इसके जो कंप्यूटर हैं वो कौन से होंगे? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट कंप्यूटर होंगे। तो दोस्तों, हमारी जो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट कंप्यूटर है। अर्थात आप देख रहे हैं रोबोट, अभी रोबोट चल रहा है, तो बेसिकली रोबोट क्या है? एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट कंप्यूटर है। आपको पता होगा अभी हमारी जो मेडिकल फैसिलिटीज है उनमें हमारा रोबोट है वो बहुत मदद कर रहा है, वो एक नर्सिंग स्टाफ की तरह मदद कर रहा है। तो दोस्तों, जो रोबोट है वो एक कृत्रिम बुद्धि वाला कंप्यूटर है। तो दोस्तों, ये कृत्रिम बुद्धि वाले कंप्यूटर का जो प्रयोग है वो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आप पुस्तकालय इंटरनेट सेवा में डब्ल्यू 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 से क्या समझते हैं? तो दोस्तों, आपको पता है ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे सीधा डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म पूछी गई है। तो दोस्तों, ये सभी को पता है वर्ल्ड वाइड वेब होती है डब्ल्यू डब्ल्यू की फुल फॉर्म। और दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि ये वर्ल्ड वाइड वेब कब आया, ये सभी को आई थिंक याद होगा, उन्नीस सौ नब्बे। जनक कौन है इसका? इसका जनक है Tim Berners Lee. Tim Berners Lee. तो दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो वर्ल्ड वाइड वेब है इसका जनक है टिम बर्नर्स ली। ये उन्नीस सौ नब्बे में आया। पहला वेब ब्राउजर, पहली वेब प्रोग्रामिंग भाषा H T M L, hypertext markup language, पहला वेब पेज, पहली वेबसाइट, ये सब उन्नीस सौ नब्बे में आई। और इसका जनक कौन है? Tim Berners Lee. तो दोस्तों, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि डब्ल्यू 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 की जो फुल फॉर्म है वो वर्ल्ड वाइड वेब है।
अगला क्वेश्चन है, बिनसिस सॉफ्टवेयर को किसने विकसित किया? तो दोस्तों यहाँ पे ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा हुआ है, विन और I S I S. तो दोस्तों आप इसको अगर दो पार्ट में डिवाइड करते हो तो एक तो आता है बिन और एक आता है I S I S. तो दोस्तों आपको पता है ये बिन का फुल फॉर्म क्या होता है? बिन का होता है विंडोज, और I S I S I S कहां से लिया गया है? C D S I S I S से। तो दोस्तों आपको पता है जो आपका C D S I S I S software है उसका एक वर्जन आता है जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पे चलता है, जो विंडोज कंप्यूटर सिस्टम पे चलता है। तो दोस्तों आपको पता है C D S I S I S software किसने विकसित किया? यूनेस्को ने। तो दोस्तों ये बिनसिस है ना, बिनिसिस, ये किसने विकसित किया? यूनेस्को ने विकसित किया। दोस्तों आपको पता है C D S I S I S एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, आपको इसकी फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए, computerised documentation service integrated set of information system. तो आपको C D S I S I S software को बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। तो यहाँ पर ये विनिसिस सॉफ्टवेयर है वो बेसिकली यूनेस्को ने विकसित किया है। अगला क्वेश्चन है, I S S N क्या दर्शाता है? तो दोस्तों आपको पता है अभी हमने पिछले वीडियो में ही ई रिसोर्सेज का जो वीडियो पढ़ा था उसमें हमने पढ़ा था ई जनरल। तो आपको पता है जो जनरल है आपका शोध पत्रिका है वो आपका प्राथमिक सूचना स्रोत होता है, और ये प्राथमिक सूचना स्रोत है हमारा जनरल। जब भी प्रकाशित होता है तो उसके लिए हमें एक I S S N number की आवश्यकता होती है, चाहे हम उसे प्रिंट फॉर्म में पब्लिश कर रहे हैं, चाहे हम उसे ऑनलाइन पब्लिश कर रहे हैं, ई रिसोर्स के फॉर्म में पब्लिश कर रहे हैं। तो I S S N की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सीरियल नंबर। और दोस्तों आपको पता होना चाहिए ये I S S N number है वो कितने अंकों का होता है। तो दोस्तों जो आपका I S S N number है वो आठ अंकों का होता है। तो आपको I S S N के बारे में जानकारी होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस है? तो दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो में आपको बताया कि ऐसे पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सा एक ई सोर्स, ई रिसोर्स है, कौन सा नहीं है। उसी तरह से मैंने आपको इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जब पढ़ाए थे तब भी मैंने बताया था कि निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है, कौन सा नहीं है। इस प्रकार के questions है जो हमसे बार-बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो यहाँ पर भी पूछा गया है निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है। तो दोस्तों आपको पता है आपका कीबोर्ड है, कीबोर्ड है, कुंजी पटल है वो इनपुट डिवाइस है, माउस है वो इनपुट डिवाइस है, स्टाइलिश है वो इनपुट डिवाइस है। तो आपको पता है ये जो तीनों है वो आपके इनपुट डिवाइस है। लेकिन दोस्तों आपको पता है आपका जो प्रिंटर है वो एक आउटपुट डिवाइस है। तो आपको आउटपुट डिवाइसेस के नाम पता होने चाहिए। आउटपुट डिवाइसेस कौन-कौन से होते हैं? मॉनिटर, मॉनिटर का मतलब विजुअल डिस्प्ले यूनिट। अब मॉनिटर डिफरेंट टाइप के होते हैं, वो कोई भी नेम दे सकता है, एलईडी, एलसीडी, प्लाज्मा। तो आपको सारे नाम पता होने चाहिए। CRT monitor.
प्रिंटर, अब प्रिंटर के भी आपको सारे नाम पता होने चाहिए। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, डेजी व्हील प्रिंटर है, character printer, line printer, inkjet printer, laser printer, plotter. तो basically monitor, printer, plotter, speaker, projector, ये हमारे आउटपुट डिवाइस हैं। तो हमें आउटपुट डिवाइस का नाम पता है तो हम देख सकते हैं इजीली। इसके अलावा हमें इनपुट डिवाइसेज के नाम भी पता होने चाहिए। तो दोस्तों अगर हमें इनपुट आउटपुट डिवाइस के नाम पता होंगे तो इस तरह के क्वेश्चन हमसे कभी भी गलत नहीं होंगे। तो यहाँ पर निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? यहाँ पर प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, बाकी सभी डिवाइस इनपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर हार्डवेयर निम्न में से किसके बिना कार्य नहीं कर सकता? तो दोस्तों आपको पता है कंप्यूटर को चलाने के लिए हमें सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। तो आपको पता है कंप्यूटर का जो हार्डवेयर पार्ट है, कंप्यूटर क्या है? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर एक दूसरे के पूरक होते हैं। अगर हार्डवेयर नहीं है तो सॉफ्टवेयर किसी काम का नहीं है, और अगर हमारे पास सॉफ्टवेयर नहीं है तो हार्डवेयर किसी काम का नहीं है। तो दोस्तों हमें हार्डवेयर की भी आवश्यकता है, सॉफ्टवेयर की भी आवश्यकता है। अगर हार्डवेयर है तो उस हार्डवेयर को प्रयोग में लेने के लिए हमें सॉफ्टवेयर चाहिए। अगर सॉफ्टवेयर है हमारे पास तो हार्डवेयर होगा तभी हम सॉफ्टवेयर का प्रयोग कर पाएंगे। तो जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर जो सजीवता आती है, हमें लगता है ना कि वो चल रहा है, उसके अंदर आत्माएं आ गई। तो दोस्तों ये कंप्यूटर हार्डवेयर में सॉफ्टवेयर से ही सजीवता आती है। हमें लगता है कि वो वर्क कर रहा है, वो हमारे कोई काम को कर सकता है, तो बिना सॉफ्टवेयर के आपका कंप्यूटर हार्डवेयर है वो कार्य नहीं कर सकता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर एक दूसरे के पूरक हैं। अगला क्वेश्चन है, email, Usenet, Gopher, WAIS services. आपको पता है दोस्तों ईमेल से ही आपको पता चल गया कि ईमेल सर्विस किसकी सर्विस है। आपको पता है ईमेल सर्विस इंटरनेट की सर्विस है। तो ईमेल, यूजनेट, गोफर, WAIS services, ये सभी सर्विसेज हैं वो इंटरनेट सर्विसेज हैं। तो दोस्तों हमें याद रखना है यहाँ पर ईमेल, यूजनेट, गोफर, ऐसी जितनी भी सर्विसेज हैं, वेबसाइट की अगर हम बात करें, यूआरएल्स की बात करें, तो ये सारे जो टर्मिनोलॉजी हैं वो भी हमें पता होनी चाहिए कि ये इंटरनेट से संबंधित टर्मिनोलॉजी है। तो यहाँ पे जो ईमेल सर्विसेज है, यूजनेट सर्विस है, गोफर सर्विस है, WAIS service है, ये सभी हमारी इंटरनेट सेवाएं हैं। अगला क्वेश्चन है, TQM से आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों ये बेसिकली जनरल नॉलेज टाइप का क्वेश्चन है। ये जो TQM होता है ना, ये होता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। TQM क्या होता है? Total quality management. तो दोस्तों आपको पता है कोई भी संगठन होता है तो उसमें जितने भी कार्य होते हैं तो उस कार्य जो कार्य वहां पर किया जा रहा है उस पर क्वालिटी चेकिंग होती है कि वहां पर जो कार्य हो रहा है वो गुणवत्ता से हो रहा है नहीं हो रहा। जो जहां पर एम्प्लॉय है, जो लोग उससे संबंधित हैं, वो लोग सेटिस्फाई है या नहीं है। तो उसी तरह से अगर हम बात करें तो टीक्यूएम हमारी Library में भी होता है कि जो हमारी Library में पाठक आते हैं वो पाठक हमारी Library से संतुष्ट है या नहीं। तो ये बेसिकली ये जो पार्ट है वो किसका है? टीक्यूएम का, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। मतलब हमें हमारा जो भी संगठन है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी पूरी क्वालिटी को, उसकी गुणवत्ता को चेक करना होगा। तो हम बात कर रहे हैं Library, तो Library में हमारे जितने भी पाठक आते हैं वो पाठक हमारी Library में जो भी सेवाएं प्रदान की जा रही है उससे वो सेटिस्फाई होने चाहिए, संतुष्ट होने चाहिए। तो यहाँ पर टीक्यूएम की फुल फॉर्म है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। तो दोस्तों आपको इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है। ऑप्टिकल फाइबर प्रकाशित तंतु किससे निर्मित होते हैं? तो दोस्तों आपको पता है आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है, आपको पता है पहले जो इंटरनेट कनेक्शन है उसके लिए हम जो केबल यूज करते थे वो कौन सी केबल यूज करते थे? Coaxial cable. आपको पता है आजकल जो अपना केबल टेलीविजन नेटवर्क है, आपके घर पे जो टाटा स्काई लगा हुआ है, डिश टीवी लगा हुआ है, एयरटेल टीवी लगा हुआ है, तो उसमें बेसिकली जो वो केबल लगी हुई है ना, जिसमें एक बीच में कॉपर का वायर आता है, फिर प्लास्टिक, फिर एक कॉपर की मैस, एक जाल सा आता है, वो कोएक्सियल केबल है, उसमें कॉपर वायर यूज होता है, ठीक है। और आज जो हमारे हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन आते हैं, जैसे जियो का फाइबर कनेक्शन आता है, तो उसमें हमारी जो केबल यूज होती है वो ऑप्टिकल फाइबर केबल यूज होती है। और जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है वो फाइन ग्लास से बनी हुई होती है। तो फाइन ग्लास जो स्टैंडर्ड्स हैं उनसे हमारी ऑप्टिकल फाइबर केबल बनी हुई होती है। तो हमें याद रखना है ऑप्टिकल फाइबर केबल प्रकाशित तंतु फाइन ग्लास स्टैंडर्ड से मिलकर बना हुआ होता है। और दोस्तों आजकल हमारे जितने भी हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन है, उन हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन में ऑप्टिकल फाइबर केबल का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर केबल को याद रखना है। अगला हमारा क्वेश्चन है Library Software से। तो दोस्तों आपको पता है मैंने Library Software का एक वीडियो डाल रखा है, उसमें आपको सारे Library Software की डिटेल मिल जाएगी। तो दोस्तों इसमें पूछा गया है सोल से क्या तात्पर्य है, तो सोल की यहां पर फुल फॉर्म पूछी गई है। तो सोल की फुल फॉर्म होती है सॉफ्टवेयर फॉर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज। तो आपको पता है ये जो सोल सॉफ्टवेयर है वो किसका है? सोल सॉफ्टवेयर इन्फ्लिबनेट का है। इन्फ्लिबनेट का है, यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज के लिए है। कब आया था? ईयर 2009 में आया था।
सॉरी ईयर 2000 में आया था सॉल सॉफ्टवेयर। आपको पता है जो सॉल सॉफ्टवेयर है उसमें कितने मॉड्यूल होते हैं? सॉल सॉफ्टवेयर में छह मॉड्यूल होते हैं। तो आपको सॉल सॉफ्टवेयर की पूरी जानकारी होनी चाहिए, लेकिन यहां पर सिर्फ फुल फॉर्म पूछी गई है। सॉल की फुल फॉर्म है सॉफ्टवेयर फॉर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें अधिकतम मेमोरी स्टोरेज क्षमता होती है? तो दोस्तों जब भी मैंने आपको कभी मेमोरी पढ़ाया है और मेमोरी की बात की है तो मैंने आपको बोला है मेमोरी की यूनिट्स, मेमोरी की इकाइयां आपको बहुत ढंग से याद रखनी है और इनका घटता हुआ क्रम, बढ़ता हुआ क्रम, आरोही अवरोही दोनों क्रम आपको पता होने चाहिए। तो दोस्तों आपको पता है सबसे स्मॉल की बात करते हैं हम, तो सबसे स्मॉल में आता है बिट, बिट के बाद आता है हमारा बाइट, तो बिट सबसे छोटा है, फिर बाइट है, बाइट के बाद क्या है किलोबाइट, किलोबाइट के बाद क्या है मेगाबाइट, मेगाबाइट के बाद क्या है, मेगाबाइट के बाद है गीगाबाइट, गीगाबाइट के बाद है टेराबाइट। तो जनरली यहां तक पूछा जाता है, इसके बाद भी होता है। तो उसी तरह से यहाँ पे पूछा गया है निम्न में से अधिकतम मेमोरी स्टोरेज क्षमता किसकी है। तो यहाँ पे आपको चार यूनिट दी हुई है, गीगाबाइट, किलोबाइट, टेराबाइट, मेगाबाइट। तो आपको पता है दोस्तों किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट, इसमें सबसे अधिक संग्रहण क्षमता किसकी है, टेराबाइट की। तो दोस्तों सबसे अधिक संग्रहण क्षमता वाली जो मेमोरी इकाई है वो है टेराबाइट। तो दोस्तों आपको मेमोरी की जितनी भी इकाई है उनको बहुत अच्छी तरह से पढ़ना है। रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, दोस्तों आपको पता है आजकल जो हमारे कार्ड बनते हैं, आई कार्ड बनते हैं कॉलेजेस में, हमारी Library में जो हमारा Library कार्ड बनता है वो आरएफआईडी कार्ड बनता है। आरएफआईडी की आपको फुल फॉर्म याद रखनी है, रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। आरएफआईडी तकनीक का प्रयोग पुस्तकालय में किस कार्य हेतु किया जाता है? तो दोस्तों आपको पता है आप Library में अपने कार्ड का प्रयोग कब करोगे, जब Library से आपको कोई बुक इशू करानी है या Library से जो आपने बुक इशू करा रखी है उसको वापस रिटर्न करना है। तो आपको पता है Library से बुक इशू कराने के लिए, रिटर्न करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, आरएफआईडी कार्ड का प्रयोग करते हैं। आरएफआईडी कार्ड का प्रयोग करते हैं। और जो Library में किताबों को इश्यू कराने की प्रक्रिया है और रिटर्न करने की जो प्रक्रिया है उसे हम बोलते हैं सर्कुलेशन, परिसंचरण। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन जो हमारा कार्ड होता है, आरएफआईडी कार्ड है, इसका प्रयोग सर्कुलेशन, परिसंचरण, किताबों को इश्यू कराने में, रिटर्न करा-, कराने में इसका हम प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों आपको आरएफआईडी याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित को उनसे संबंधित के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो दोस्तों यहां पर आप देख रहे हैं आपके लेफ्ट हैंड साइड में साइड में जो आपकी सूची फर्स्ट है उसमें इन्फ्लिबनेट है, डेलनेट है, बिनिसिस है, ई प्रिंट्स है। तो दोस्तों आपको पता है ये इन्फ्लिबनेट है, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इन्फ्लिबनेट की फुल फॉर्म होती है सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क। तो दोस्तों आपको ए का पता चल गया कि ए का जो रिलेशन है वो चार से है। तो आप question number one two three four में देखेंगे तो चार वाले दो ऑप्शन है, थ्री और फोर। तो आपके जो वन और टू है ये तो दोनों क्या हो गए यहां पर, गलत हो गए। तो वन और टू तो हो ही नहीं सकता, थ्री या फोर में से कोई एक होगा। अगला है डेलनेट। आपको पता है डेलनेट को किसके लिए प्रयोग किया जाता है? डेलनेट को प्रयोग किया जाता है संसाधन सहभागिता, मतलब रिसोर्स शेयरिंग के लिए। इसके अलावा आपका एक है इसमें बिनिसिस। तो बिनिसिस अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था, जो सीडीएस आईएसआईएस सॉफ्टवेयर है वो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पे वर्क करे तो उसके लिए सीडीएस आईएसआईएस का नाम है बिनिसिस। तो बेसिकली ये बिनिसिस क्या है? बिनिसिस एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, मुफ्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर है। अगला है हमारा ई प्रिंट्स। तो आपको पता है ई प्रिंट्स क्या है हमारा? ई प्रिंट्स क्या है? एक डिजिटल सूचना। तो बेसिकली डी का क्या है यहाँ पे, जो ये डिजिटल सूचना है इसके लिए क्या है? डी। तो डी का थ्री, तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा वो होगा फोर। तो आपको याद रखना है इन्फ्लिबनेट की फुल फॉर्म क्या है? इन्फ्लिबनेट की फुल फॉर्म है सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क। डेलनेट किसके काम आता है? रिसोर्स शेयरिंग के काम आता है। बिनिसिस हमारा एक मुफ्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर है। ई प्रिंट्स क्या है हमारा? हम बोल सकते हैं ई प्रिंट्स एक डिजिटल Library Software है, और हम बोल सकते हैं कि डिजिटल इंफॉर्मेशन के लिए, डिजिटल सूचनाओं के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो होगा फोर्थ ऑप्शन। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन है, इनको करने के लिए हमें थोड़ा सा पेशेंस चाहिए और हम इनको आसानी से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, यूआरएल का पूर्ण रूप क्या है? तो दोस्तों आपको पता है यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है? Uniform resource locator. आपको पता है जैसे आप बात करते हो RSMSSB की, आरपीएससी की, तो आपकी जो RSMSSB की वेबसाइट है rsmssb.rajasthan.gov.in, RPSC की है rpsc.rajasthan.gov.in। तो बेसिकली ये आरपीएससी की वेबसाइट है, वो आरपीएससी का यूआरएल है। RSMSSB की जो वेबसाइट है वो RSMSSB का यूआरएल है। तो किसी भी संगठन की एक वेबसाइट होती है, यूआरएल होती है, तो उसकी वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए उसका वेब एड्रेस होता है, उस वेबसाइट का पता होता है जिसे हम यूआरएल कहते हैं। और यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो दोस्तों हमें इसकी फुल फॉर्म बहुत अच्छी तरह से यहां पर याद रखनी है। अगला वापस बिनिसिस आ गया। बिनिसिस क्या है? तो दोस्तों आपको पता है बिनिसिस हमारा जो C D S I S I S software है उसका विंडोज वर्जन है। तो दोस्तों आपका ये C D S I S I S software लगभग हर कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। आपके librarian के जितने भी कंपटीशन एग्जाम होते हैं, चाहे RSMSSB का हो, चाहे आरपीएससी का हो, KVS का हो, NVS का हो, UGC NET का हो, DSSSB का हो, दिल्ली बोर्ड का, तो बेसिकली आपका कहीं पर भी है उसमें C D S I S I S का क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो बिनिसिस क्या है? बिनिसिस C D S I S I S software का विंडोज वर्जन है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सही श्रृंखला को चुनिए। तो दोस्तों आपको पता है जब भी मैंने आपको कंप्यूटर पढ़ाया है, चाहे आप मेरा कंप्यूटर का वीडियो आप देख सकते हैं यूट्यूब पे, तो बेसिकली उसमें मैं सबसे पहले यही बताता हूं कि कंप्यूटर की परिभाषा क्या है। तो कंप्यूटर की परिभाषा में बताता हूं मैं कि कंप्यूटर में डाटा एवं निर्देशों को इनपुट किया जाता है, उनका क्रियान्वयन किया जाता है एवं अर्थयुक्त परिणाम हमें सूचना की प्राप्ति होती है। फिर मैं आपको पूरी श्रृंखला बताता हूं कि सबसे पहले डाटा होता है, फिर डाटा को प्रोसेस करते तो इंफॉर्मेशन की प्राप्ति होती है, और अगर हम इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करेंगे तो हमें नॉलेज की प्राप्ति होगी। दोस्तों आपको पता है कि आपकी किताबों में, अखबारों में बेसिकली क्या होती है, सूचनाएं होती हैं, और ये सूचना किससे तैयार की जाती है? डाटा से तैयार की जाती है। डाटा क्या होता है? कच्चे आंकड़े एवं तथ्यों को डाटा कहा जाता है, जबकि डाटा का क्रमबद्ध व्यवस्थित संकलन सूचना कहलाती है। तो डाटा को प्रोसेस करने पर सूचना की प्राप्ति होती है और सूचना की को प्रोसेस करने पर नॉलेज की प्राप्ति होती है, ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों आप जितने अखबार किताब पढ़ेंगे उतना ज्यादा आपका नॉलेज इंक्रीज होगा, और अगर आपने नॉलेज को प्रोसेस कर दिया तो आपको किसकी प्राप्ति होगी? समझ की। तो जानकारी के बाद आपके कौन सी आता है फेज? समझ। तो जानकारी को प्रोसेस करने के बाद क्या आती है? समझ आती है, अंडरस्टैंडिंग आती है। और अगर आपने समझ को प्रोसेस कर दिया तो आप एक बहुत बुद्धिमान व्यक्ति बन सकते हैं। मतलब आपके अंदर क्या आ जाएगी? आपके अंदर बुद्धिमत्ता आ जाएगी। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अगर हम हमारे ज्ञान को प्रोसेस कर देंगे तो समझ आ जाएगी, समझ को प्रोसेस कर देंगे तो हमारे अंदर बुद्धिमत्ता आ जाएगी। तो यहाँ पर जो सही क्रम है वो है डाटा, डाटा को प्रोसेस करने पर सूचना की प्राप्ति होती है और सूचना को प्रोसेस करने पर नॉलेज की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ये ऑप्शन याद रखना है कि यहाँ पर ऑप्शन होगा हमारा फोर्थ। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में से हाल ही में हटाई गई फाइलें कंप्यूटर में कहां संग्रहित होती है? तो दोस्तों आप रिसेंटली जो भी फाइलों को कंप्यूटर से डिलीट करते हो वो फाइलें आपके रिसाइकिल बिन में जाती हैं। तो दोस्तों आपको पता है आपने कंप्यूटर से किसी फाइल को डिलीट कर दिया तो वो फाइल रिसाइकिल बिन में चली जाएगी। कोई फाइल आपने सेलेक्ट की, डिलीट दबा दिया तो वो रिसाइकिल बिन में चली जाएगी। अगर आपने गलती से उस फाइल को डिलीट किया है तो उसे रिसाइकिल बिन से आप वापस उसी जगह पर कंप्यूटर में ला भी सकते हो और इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? रीस्टोर बोलते हैं। तो आपको याद रखना है, कंप्यूटर में से हाल ही में हटाई गई फाइलें कंप्यूटर में कहां जाती हैं? रिसाइकिल बिन में जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करने हेतु टेलीफोन से जोड़े जाने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो दोस्तों आपको पता है हमारा जो कंप्यूटर है उसे अगर हमें टेलीफोन लाइन से जोड़ना है, हमारे कंप्यूटर में हमें इंटरनेट चलाना है, इंटरनेट चलाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? उस कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ना पड़ेगा। और किसके माध्यम से जोड़ते हैं? मॉडेम के माध्यम से। मॉडेम की आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन। तो दोस्तों कंप्यूटर को इंटरनेट से टेलीफोन लाइन के माध्यम से जोड़ने के लिए हम मॉडेम का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है, अगर कंप्यूटर में टेलीफोन लाइन के माध्यम से इंटरनेट कनेक्शन चलाना है तो हमें मॉडेम हार्डवेयर की आवश्यकता है। मॉडेम की फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से ईमेल पते का सही प्रारूप चुनिए। तो दोस्तों आपको पता है ईमेल की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। हम बेसिकली सूचनाओं को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर आसानी से भेज सकते हैं ईमेल की सहायता से। तो दोस्तों आपको पता है ईमेल का फॉर्मेट क्या होता है? ईमेल का फॉर्मेट होता है कि जो भी आपको आईडी बनानी है उस आईडी का आप नेम लिखेंगे, मतलब आपका जो भी नेम आप सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, मतलब आपका एज ए यूजर नेम, आपने यूजर नेम लिख लिया, उसके बाद आप एट द रेट लगाएंगे और इसके बाद जिस जीमेल सर्वर पर आप अकाउंट बना रहे हैं उसका नाम लिखेंगे। सपोज याहू पे बना रहे हैं तो याहू डॉट कॉम।
जीमेल पे बना रहे हैं तो जीमेल डॉट कॉम। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे है एक्स वाई जेड। तो दोस्तों आपको पता है एक्स वाई जेड और जीमेल के बीच में अंडर स्कोर है। यहाँ पर जो सिंबल होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए था? एट द रेट। तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। दूसरा देखिए जीमेल डॉट कॉम, तो आपको पता है ये जीमेल डॉट कॉम तो सबसे लास्ट में आता है। तीसरा देखिए Gmail dot com at the rate X Y Z, ये एक्स वाई जेड पहले आएगा, फिर एट द रेट आएगा, then Gmail dot com आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन करेक्ट है वो है फोर्थ। तो दोस्तों आपको ईमेल एड्रेस किस तरह से राइट करते हैं वो आपको पता होना चाहिए। जीमेल पे अकाउंट बना रहे हैं तो लास्ट में हमारा जीमेल डॉट कॉम होना चाहिए, उससे पहले एट द रेट होना चाहिए, उससे पहले जो हमारा यूजर नेम है वो होना चाहिए। तो दोस्तों ये ईमेल भी बहुत important टॉपिक है, तो ईमेल से भी हमारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको पता है राजस्थान का मेल कौन सा है? राजमेल। आपको याद रखना है राजस्थान का मेल राजमेल है। अगला क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट एमएस ऑफिस किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? तो दोस्तों आपको पता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में कौन-कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं? एमएस वर्ड होता है जिसमें हम कोई दस्तावेज तैयार कर सकते हैं। एमएस पावर पॉइंट होता है जिसमें हम कोई प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं, स्लाइड बना सकते हैं। एमएस एक्सेल होता है उसमें हम कोई डेटा शीट तैयार कर सकते हैं। एमएस एक्सेस होता है जिससे हम कोई डेटाबेस बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह के सॉफ्टवेयर किसके काम में आते हैं? हमारे काम में। तो यूजर, उपयोगकर्ता के काम में जो भी सॉफ्टवेयर आते हैं और उपयोगकर्ता की समस्याओं के लिए जो भी सॉफ्टवेयर डिजाइन किए गए वो सारे सॉफ्टवेयर कौन से हैं? Application software. तो जो हमारा एमएस ऑफिस सॉफ्टवेयर है, MS Word, Excel, PowerPoint, MS Access, MS Outlook, ये जितने भी सॉफ्टवेयर है वो हमारे कौन से सॉफ्टवेयर है? अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर है। तो जिन सॉफ्टवेयरों को हम हमारे कार्यों के लिए प्रयोग में लेते हैं वो अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर होते हैं। जैसे हमारा व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप भी क्या है? एक ऐप है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। टेलीग्राम ऐप है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो दोस्तों जो भी सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ता के प्रयोग में आते हैं वो सारे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है पुस्तकालय कंसोर्टियम क्या है? तो दोस्तों आपको पता है, आपको मैंने बहुत सारे कॉन्स्टोरियम पढ़ाए हैं, तो आपको ये कॉन्स्टोरियम पता होने चाहिए कि कौन-कौन से कॉन्स्टोरियम है। ठीक है, आपको मैंने शोध गंगा पढ़ाया है, शोध गंगोत्री पढ़ाया है। तो दोस्तों आपको जितनी भी ये कॉन्स्टोरियम है इनके बारे में पता होना चाहिए। और इन कॉन्स्टोरियम का प्रयोग क्यों किया जाता है? Sharing the resources and information from other libraries through network. आपको पता है दोस्तों, हमारी जो लाइब्रेरीज हैं तो ये सारी लाइब्रेरीज एक दूसरे से किसके माध्यम से जुड़ी हुई है? पुस्तकालय नेटवर्क के माध्यम से जुड़ी हुई है। तो दोस्तों आपको पता है जो हमारे पुस्तकालय नेटवर्क है इनके माध्यम से हम एक पुस्तकालय से दूसरे पुस्तकालय के मध्य जो हमारे संसाधन हैं, जो रिसोर्सेज हैं, उनका आदान प्रदान कर सकते हैं। मतलब हम जो भी हमारे संसाधन हैं, जैसे ई बुक है, ई जर्नल है, इसके अलावा हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन है इनको हम एक दूसरे पुस्तकालय के साथ शेयर कर सकते हैं, साझा कर सकते हैं। तो पुस्तकालय कंसोर्टियम क्या है? नेटवर्क द्वारा अन्य पुस्तकालयों में उपलब्ध संसाधनों एवं सूचनाओं का साझाकरण, यानी उनकी शेयरिंग करना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ओपेक का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों आपको पता है ओपेक का पूरा नाम क्या है? ओपेक का पूरा नाम है ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग। तो दोस्तों आपको ओपेक की फुल फॉर्म याद रखनी है, online public access catalogue, online public access catalogue. तो दोस्तों आपको पता है ये हमारी Library का ऑनलाइन कैटलॉग है। आपको पता है, आपको देखना है कि उस पर्टिकुलर Library में कौन-कौन सी किताबें उपलब्ध है, तो आप ये ऑनलाइन चेक कर सकते हो ओपेक के माध्यम से कि उस Library में ये पर्टिकुलर बुक है वो अवेलेबल है या नहीं है। तो ओपेक की फुल फॉर्म याद रखनी है, ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग। तो ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग आपको बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर याद रखना है। तो दोस्तों ये आपके कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन थे। कल हम वापस इन्हीं क्वेश्चनों के साथ आएंगे। तो दोस्तों ये तो हमारे कंप्यूटर वाले पार्ट के क्वेश्चन थे, आरपीएससी सेकंड ग्रेड में पूछे गए। अब आगे हम, अ, जो हमारा फोर्थ यूनिट है संदर्भ सेवाएं, उससे रिलेटेड कुछ questions लेंगे। इसके अलावा हमारे कंप्यूटर के क्वेश्चन जब तक आपका पेपर नहीं हो जाता और आने वाले टाइम तक आपके questions हैं वो लगातार चलते रहेंगे। तो दोस्तों आप वीडियोस को रेगुलर देखें। और दोस्तों आपसे बार-बार ये कहना अच्छा नहीं लगता कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर चैनल SUBSCRIBE नहीं किया हो तो उसे SUBSCRIBE कर ले। Thank you दोस्तों, thank you very much.